हेलो चिल्डन्स नागेश करजगी और्कीड स्कूल के तरफ से मैं अन्वर सर आप सभी चिल्डन्स का स्वागत है आज आपको 10 स्टेप से सिखाए जाएंगे बेसिक के जो डांस के होंगे तो फर्स्ट स्टेप में बताने के लिए जा रहा हूं आपको एक बात ध्यान में रखो इस तरीके से आप खड़े रहे ना एक पैर और यहां से यह वन हिल को टच करना है 1 & 2, 3 & 4, 1 & 2, 3 & 4, 1 & 2, 3 & 4, 1 & 2, 3 & 4, इसी तरीके से हैंड को भी ले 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 ना, जैसे कि लाग दिस नीचे के तरफ से आप उठाकर हैंड को इस तरीके से, उपर की तरफ करना है 1 & 2 & 3 & 4, okay? Legs के opposite अपने hands का steps होना जाहिए जैसे कि आपका left leg अगर जा रहा है, left leg और आपका right hand उपर की तरफ रहना चाहिए ठीके? अगर आपका right leg, hill की तरफ याने step की तरफ जा रहा है तो आपका left hand इस तरीके से, उपर की तरफ रहना चाहिए ठीके? फिर से देख लो step, okay? 1 & 2, 3 & 4 इसको थोड़ा सा fast करना है आपको 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 8 इसको दीमे से नहीं करना है, जैसे slowly आपको मैं बता हूँ यह 1 & 2, 3 & 4 1 थोड़ा से, 1 & 2, 1 & 2, 3 & 4 जैसे कि अगर हम इसको म्योजिक के उपर करेंगे, steps के साथ, तो यहां से 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 9, 8 इस तरीके से step होगा, ठीके? step number 2, अब मैं आपको दूसरा step दे रहा हूँ, यह इसका practice आप घर में कर सकते हो, ठीके? अब दूसरा step, यहां से देख लेना, यहां से hands को आपको गोल भूमाना है, जैसे कि round up, 1 & 2, 1 & 2, अभी यहां से जा रहे होगा, 1 & 2, 3 & 4, 1 & 2, 3 & 4, अब लेफ्ट की तरफ जा रहे होगा, तो hands को opposite direction में आपको गुमाना है, जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, अब 1 & 2, 1 & 2, इस हांस को continue करते होगा है, इस तरफ से इस बाजू में लेना है, ठीके? है, hands के movement देखो, थोड़ा difficult लगते हैं, लेकिन है आसाम, जैसे कि 1 में जा रहे होगा, जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, 1 & 2, 3 & 4, अब यहां से, step को अगर continue आपको करना है, तो यहां से देखे, 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 8, अब इसको speed में हम अगर music के उपर करेंगे, तो कैसा लगता है, जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, खोड़ा सा jump करके लेना है आपको, हर बार पैर के जो steps है, अब यहां से किया basic step, यह 1 & 2, 3 & 4, अब जब 1 & 2 करते हो, तो अपने पैर को, legs को tap करके लेना है, आपको जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 8, जोर-जोर से flooring floor के उपर, आपको tap करके लेना है, उसी के साथ, आपको hands को मिलाना है, जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 8, शुरूर में उसका basic क्या होगा, 1 & 2, 3 & 4, आप इस तरफ जा रहे हो, लेफ्ट की तरफ जा रहे हो, तो आपके जो hands है, आपोजिट डारेक्शन में आपना चाहिए, जैसे कि मैंने बताया आपको, ठीक है, फिर से देख लो, 1, इसको छोड़ना नहीं है नीचे, hands को, आपको नीचे नहीं छोड़ना है, इस को continue करना है, जैसे कि 1 & 2, 3 & 4, 5 & 6, 7 & 8, अब हम आपको बताएंगे, step number 3, हाँ, तो आपका step number 3 होगा, ठीक है, यहां से आपको पैर आगी की तरफ लेना है, आप अगर लेफ्ट से शुरू करना है, तो लेफ्ट से शुरू करना है, तो लेफ्ट से शुरू करना है, तो से शुरू करना है, तो लेफ्ट से शुरू करना है, तो लेफ्ट से भी कर सकते, यहां से आपको यहां से, आपको, करना है तो कर सकते हो अब इसके हैंड्स के जो मोंट है यहां से देंगे यह 1 & 2 then हैंस को ऊपर की तरफ कर ना है उपर फिंगर आपके बंढ रहेंगे अटमांट लेइँ और लेंगे अर्लै 2 and then 3 and 4 फिर आना हम उपस 5 and 6 and 7 and ठीक है जब भी आप आगे की तरफ जाओगे तो फ्रॉंट जो हाथ है पीछे की तरफ ये जैसे पीछे की जाएगे ये नीचे की तरफ जैसे कि 1 and 2 पुश अप पुश करना है आपको उपर की तरफ 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 यहां से hands, फिर से देख लो 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 अब इसको music के पर अगर fast करेंगे तो ये step किस तरीक से दिखते है तो 1 and 2, 7 and 8 इस तरीके से ये step हो गया, आपका step number 3 अब हम करेंगे step number 4 डड़ी गये, यहां से देखे, मुठी यां बन करें and then यहां से punch करना है आपको ये like this, 1 उसके साथ थोड़ से shoulder को आप नीचे की तरफ जुखाना है जैसे कि 1 and 2 and 3 and 4 3 and 4, 1 side double लेना है आपको जैसे कि 1 and 2 3 and 4 जैसे इधर 3 and 4 लिया, इधर इस बाजू में भी 7 and 8 लेना है आपको double time जैसे कि 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 hands को उपर की तरफ रखके आपको खरना है ठीक है? यहां से देखें फिर से एक हाथ उपर लेलो थोड़ सा bend हो जाओ, नीची की तरफ, like this and then step करते समय, अगर इस तरफ से step चल रहा है तो यहां पे आप थोड़ सा bend करें इस तरफ चल रहा है, तो यहां से आप थोड़ा सा bend करें ready? 1 and 2 and 3 and 4 1 and 2, 3 and 4 and then like this यहां से देखो, 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8 फिर से देखो, yes, अगर आप मेरे साथ करना है तो आप कर सकते हो, 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8, थोड़ा सामय, like this, हां? अगर स्टप करते समय, इस तरीख से आप कर सकते हो, ना, स्टप number 5, ठीक है? यहां से आपको एक jump लेके इस बाजू में आपको जाना है and 2, 3 and 4, simple step, देखो, 1 and 2, 3 and 4, 1 and 2, 3 and 4, यहां से स्टप करते समय, आपको jump करके लेना है, 1 and 2, 3 and 4, ठीक है? यहां से देखो, 1 and 2, 3 and 4, और इस ही वक्त में hand के movements क्या रहे हैं, जैसे के 1 and 2, जैसे 1 and 2, 3 and 4, यहां से देखो, 1 and 2, 3 and 4, अब इसको jump के साथ लेना है, आपको, 1 and 2, 3 and 4, 1 and 2, 3 and 4, ठीक है? यह समझ में आ रहा है, आपके, फिर से देखो, slow, 1 and 2, 3 and 4, यह step करते समय, आपको jump करना बहुत ज़रूर ही है, 1 and 2, 3 and 4, 1 and 2, 3 and 4, 1 and 2, 3 and 4, step number 6, इसको, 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 आपका लेफ लेक आगे लेलें, और यह step नहां से, यह 1, 2, 3 and 4, यहां से, पिर से देखो, 1 and 2 and 3 and 4, अव यसी को continue करो, यहां से, 1 and 2 and 3 and 4 ऐसा 4 टाइम आपको करना है यहां से अब मैं इसके शुरुबात यहां से करता हूँ देखों, यह 1 and 2 and 3 and 4 then 5 and 6 and 7 and 8 यहां से एक हैंड को आपको पीछे की तरफ लेना है और अपने हैड को पीछे की तरफ आपको जर करना है अब इस तरीके से आप ले रहे हैं यहां से and then 1 and 2 and 3 and 4 then 5 and 7 and 8 इस तरीके से आपको head को shake करना, hands straight रहेगा यह step करते समय है, आप अपने हाथ को पीछे की तरफ नहीं हटाएंगे बिल्कुल, ऐसे इसी तरीके से constant रहेगा and एक पर, लेफ लेक को, अब आगे लेनो hands को इस तरीके से पीछे की तरफ जर्क नहीं देना है यहा से आपको, यहा से आपको, इस तरीके से उताएंगे and then shake your hands like this and 1 and 2, 3 and 4 okay, खिर से देखनो, hands को उपर की तरफ and then shake your knees, okay, yes, 1 and 2, 3 and 4 यहा से, अब इसके आगे आपको, like this, 1 and 2, 3 and 4 अब यहा से इस तरफ, 1 and 2, 3 and 4 यहा से शुरू करना है और यहा पर फिर से खतम करना है आपको यहा से, ready, and 1 and 2, 3 and 4 यहा से आओगी, 1 and 2, 3 and 4 हर बार यहा पर 4 count, center में 4 count, फिर यहा भी 4 count ही आपको लेना है इस तरीके से यहाने 1 and 2, 3 and 4 अब इसको continuously कैसे करेंगे, यहा से, 1, आप 2 count भी कर सकते हो जैसे कि 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8 मतलब उपर, फिर बाद में, यहाँ पे center पे करना, फिर इदर जाना, यहां से यह करना, फिर वापर pressure center में आना, फिर धर जाना, ठीक है, तीनों दरफ से steps चलते हैं, मतलब आप सीखते समय, four count किया तो भी चलता है, या two counts किया तो भी चलता है, जैसे कि one and two, three and four, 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 ready, यहां से आप four count में भी कर सकते हो, और two counts में भी कर सकते हो, जैसे कि मैं बता रहा हूँ आपको, जैसे कि one and two, then three and four, यहां पी किया, one and two, three and four, इसको continuously, अगर आप music के साथ करोगे, तो यह step कैसे देखने लगेगा, जैसे कि one and two, three and four, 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 यहां स्टप करते समें नीस का आपका शेक होना हूँ बहुत ही जरूरी है, यह बाद्ध्यान मेरे को, तभी डांस के स्टप्स ग्रेसफुल लगते हैं, जैसे कि शेकिंग होने के वज़े से, इसके बाद मैं आपको दूसरा स्टप दे जारा हूँ, अगला जब आप इस तरफ जाओगे, one and two, three and four, यहां से इस तरफ जाना है, ठीक है, फिर से देख लो, एक पैर, अगर आपको आगे जाना है इस तरफ, तो आपको यह पैर ट्विस्ट होना चाहिए, जैसे कि one and two, three and four, इस तरफ से यहां जाना है, and then one and two, three and four, So, hand के जो moments, जो यहां से इस तरफ से रहेंगे, and then, जब आप आप आगे की तरफ जाओगे, like this, one and two, three and four, यहां से इदर one and two, three and four, अगर आप इस बाजु में जा रहे हो, तो वहां पै आपको आपको देख देखना है आपको, देखना है आपको, and front, फिर से देख लो, रड़ी, one and two, three and four, five and six, seven and eight, इस तरीके से music के उपर खरेंगे, तो आपको ये, अब slow देख लेना, जैसे के आगे की तरफ जाना, बहुत मुश्किल नहीं है, one and two, three and four, then five and six, seven and eight, hands को आपको पीची की तरफ दबाना, अगर आप इस तरफ जा जा रहे हो तो आपके आपोजिट है, like this, one and two, then three and four, and यहाँ जा रहे हो, one and two, three and four, okay, now, अब आपको अगले स्टिफ की तरफ जाते हैं, जैसे की त्विस्टिंग जिसको बोलेंगे हम लो, जैसे रॉक एं रोल, ज आपको चलता है, तो ट्विस्ट करना, मतलब यहाँ आपको इस, and then, yes, simple and best, दोनों पैर अपने फ्लोर पे हैं, और इसको ट्विस्ट करना है, like this, one, two, three, four, one, two, three, four, one, twist करना है, simple, देख लेए, one, one, two, three, four, अब इसमें अलग-अलग स्टाइल साएंगे, रॉक एं रोल के जैसे म्यूजिक साते हैं, उसी के उपर यह किया जा सकते हैं, ठीक है, अब मैं आपको करके देख लिए, like this, two, three, and four, one, two, one, and four, and two, one, three, and four, यह हुवा, रॉक एं रोल के स्टेप्स, अब यहाँ जिसको बोल आपको, one, and two, three, and four, one, and two, three, and four, one, and two, three, and four, check your heads, and fingers, like this, and then, and then, jump, okay, फिर से देखो, one, and two, three, and four, one, and two, three, and four, now, next step, rock and roll का, इसी के तरह की से, hands को like this, and the hands, and then, twist, one, ठीक है, इसको इस तरह की से, यह हाथ उपर की तरफ लेलो, and then, shake, one, and two, three, and four, hands को आप बदल के कर सकते हो, one, and two, three, and four, here we go, this is rock and roll के स्टब से, then we are again, now next step, and here we go, one, cross the one and two, then three and four, one, cross the hands, finger, and like this, and, hands को गोल गमा के, फिर निची की सरफ लेलान, tähän से देखो, 1, cross your hands 2 and 3 and 4 अब सको fast में अगर खरे थोड़ा सा बेंड हो ना आपको 1 and 2, 3 and 4 1 and 2, 3 and 4 थोड़ा सा बेंड हो ना ये step करता है एक हैं, देखाँ 1 and 2, 3 and 4 आपको हैंड को घुमा के फिर यहां से fast 1 and 2, 3 and 4 then 5 and 6, 7 and 8 1 and 2, 3 and 4 5 and 6, 7 and 8 ये गो, रड़ी 1 and 2, 3 and 4 5 and 6, 7 and 8 अब यहां से म्यूजिक के उपर अगर हम करने लगे तो इस्टप किस तरीके से दिखता है 1 and 2, 3 and 4 5 and 7 and 8 1 and 2, 3 and 4 5 and 6, 7 and 8 तीके, now next step रड़ी, आप धान मेरेके मैं आपको जो बताने जा रहा हूं यहां से पैर को इस तरीके से उपर की तरफ उठाना है, बेंड करना है और देन, नीस को बाजू में लेना है, इस तरीके से ओके, फिर देखो, यह 1 and 2 and stop फिर यहां से फिर से 1 and 2 and stop 1 and 2 and stop देख लेना, बिल्कुल आसाल, टोस के उपर पहला पैर, फिर यहां से 1 पैर को बेंड करके, आपको बाजू में इस तरीके से लेना है 1 and 2 और लैप करके, आप उसको जगे पर रख देना है पिर इस तरीके से, गंटिनियूसली, 3 टाइम्स या 4 टाइम्स जब तक आपका फेस सामनी की तरफ नहीं आता है तब तक आपको करना है तब तक आपको करना है, तब यहां से, इस तरीके से, आपको एंड्स यहां पे रखो, और यहां का यह जो ऊपर का जो हिस्सा है, यह आपको बाद में लेके जाना है मतलब 1 and 2, 3 and 4 में आप उपर का हिस्सा लेकी जाना है, जैसे कि मैं आपको करके बता रहा हूँ, जैसे कि यह, यह तो आप पहले उपर का भी ले सकते हो, 1, 1, 1, turn your shoulder, ठीक है, बाद में आपको लेक्स को लेके जाना है इस तरीके से, 1 and 2, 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 नीचे का basic क्या होगा? पहले हमने बता चुके है, आपको, 1 and 2, पहले shoulder उपर गा, यहां से, 1 and 2, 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 रही? आप जितने भी steps हो गए, इसका घर में आप practice करेंगे, next episode में आपको कुछ नए steps मिलेंगे, ठीक है? ओके?